नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? Evaluate square root of twenty six correct up to four places of decimal. Means हमारा यहाँ पर क्या निकालना है? ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर रूट, ठीक है। तो ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर रूट निकालना है, तब हम इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं? ट्वेंटी फाइव प्लस वन लिख सकते हैं का स्क्वायर रूट, ठीक है। तब हम इसको और क्या लिख सकते हैं? अगर ट्वेंटी फाइव हम लोग कॉमन ले लेते हैं तो ये कितना बचेगा? One plus one by twenty five का होल का रूट, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा? फाइव, फाइव। तो जब हम फाइव ले लिए तो हमारा क्या बच गया? One plus one by twenty five का स्क्वायर रूट, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू binomial theorem, तो binomial theorem क्या बोलता है कि अगर वन प्लस एक्स का पावर एन रहेगा तो इसको एक्सपेंड क्या करेंगे? One plus n x plus n n minus one और एन माइनस एन माइनस नहीं n n minus one x square by factorial two, ठीक है, अब प्लस डॉट डॉट, ठीक है। तब हम लोग यहाँ देख रहे हैं कि ये ट्वेंटी फाइव डिनोमिनेटर में है, ठीक है। तो अगर मान लो कि इसका हम लोग स्क्वायर कर रहे हैं तो कितना हो जाएगा? सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। अगर फिर हम लोग क्यूब किए तो वो वैल्यू क्या हो जाएगा? बहुत अब बढ़ जाएगा, बहुत मैक्सिमम हो जाएगा। इसलिए हम लोग जो हायर टर्म होते हैं पावर का, तो हायर पावर वाले टर्म को हम लोग क्या कर दिए, कर देंगे, स्किप कर देंगे। तो आप यहाँ देखो ये क्या है, five one plus one by twenty five का होल स्क्वायर रूट, ठीक है। तो हम लोग फाइव रहने देते हैं, वन प्लस एन कितना है वन बाई टू और एक्स कितना है one by twenty five plus n कितना है वन बाई टू इंटू हमारा क्या है एन माइनस वन है तो वन हाफ माइनस वन करेंगे तो कितना हो जाएगा minus one by two, minus one by two है तो यहाँ पर क्या लिखेंगे माइनस वन बाई टू और नीचे क्या है फैक्टोरियल टू, तो फैक्टोरियल टू को क्या लिख सकते हैं टू इंटू वन और इंटू एक्स क्या हो जाएगा वन बाई ट्वेंटी फाइव का होल स्क्वायर, ठीक है। हम लोग मैक्सिमम टर्म को हम लोग क्या किए स्किप कर दिए, ये स्क्वायर है। फिर आप देख लो five one plus one by ये क्या हो जाएगा फिफ्टी, ये क्या आ गया, ये तो माइनस में जाएगा, माइनस प्लस माइनस माइनस हो गया, टू टू ज़ा फोर और फोर टू ज़ा एट, तो वन बाई एट इंटू ये कितना हो जाएगा one by six hundred twenty five, क्योंकि ट्वेंटी फाइव का होल स्क्वायर कितना होता है सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव।
फाइव वन प्लस, अब क्या कर रहा है कि वन का फिफ्टी का कितना हो जाएगा, अगर वन को फिफ्टी से डिवाइड करेंगे तो फिफ्टी से वन को डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो, फिर एक और ज़ीरो चाहिए, ज़ीरो, और ये कितना हो जाएगा हंड्रेड, मीन्स टू बार में ये क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। तब यहाँ पर क्या लिखोगे, zero point zero two minus, आप इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, वन बाई एट फाइव ज़ा फोर्टी, ये जीरो हाथ में फोर, एट टू ज़ा सिक्सटी प्लस फोर ट्वेंटी, ये जीरो हाथ में दो, एंड एट सिक्स ज़ा forty eight plus two fifty, ठीक है। तो हम लोग लिखते हैं फाइव, ये वन पॉइंट जीरो टू, ये प्लस है ना, अच्छा माइनस है, माइनस। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, फाइव हंड्रेड फाइव थाउजेंड से वन को डिवाइड करेंगे, तो चलिए जीरो, तो एक जीरो यहाँ पर पूरे डेसिमल दिए तो एक जीरो दिए, फिर एक जीरो देंगे तो फिर जीरो, फिर एक जीरो लेंगे तो एक जीरो, अभी तो थाउजेंड ही है ना, तो फिर हमको एक और जीरो देना पड़ेगा, तो यहाँ भी एक जीरो, और ये कितना दो बार में लगेगा तो थाउजेंड टेन थाउजेंड आ रहा है, तो ये दो जीरो दो। तब यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे, जीरो पॉइंट एक दो तीन, ठीक है। तो इस तरह से हमारा ये टर्म आया, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्या करेंगे, अब हम लोग क्या करें, इतना में से इसको घटाते हैं, तो हम लोग क्या कर लेंगे, वन पॉइंट जीरो, यहाँ पर घटा के डायरेक्टली लिख लेते हैं, one point zero two zero zero, और यहाँ पर क्या लिखेंगे नीचे, zero point zero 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 two, subtract कर लेते हैं, दस में से दो गया आठ, ये कितना हो जाएगा नौ, और ये कितना हो जाएगा वन जीरो पॉइंट, और वन में से जीरो हो जाएगा वन, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा one point zero one nine eight. चलिए अब इसको हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं, फाइव एट जा फोर्टी के जीरो हाथ में फोर, नाइन फाइव जा forty five, forty five plus four, forty nine के जीरो हाथ में फोर, फाइव फाइव वन जा फाइव प्लस फोर नाइन, और ये क्या हो जाएगा फाइव जीरो जा जीरो, और ये कितना हो जाएगा फाइव, फाइव वन जा फाइव। मीन्स हमारा ये क्या कहा जाता है कि square root of twenty six का वैल्यू हमारा कितना आया five point zero nine nine zero, ठीक है। तो ये हमारा square root of twenty six है। तो हम लोग क्या किए, binomial theorem का यूज़ करके हम लोग क्या निकाल रहे हैं, स्क्वायर रूट निकाल रहे हैं ना। तो आप किसी भी पावर का आप क्या कर सकते हो, उसका वैल्यू निकाल सकते हो by solving, by, by using a binomial theorem, ठीक है।